चैनल के सभी दर्शकों को नमस्कार, जय श्री कृष्णा, प्रणाम। जन्म कुंडली में लग्न, चतुर्थ, सप्तम और दशम इनको केंद्र कहा गया है। लग्न, पंचम, नवम इनको मूल त्रिकोण कहा गया है। अब केंद्र और मूल त्रिकोण में प्रभाव आप लोग समझते ही हैं, कई बार हमने बताया है क्या जीवन में असर होता है, क्या प्रभाव होता है। लग्न से ज्यादा पावरफुल होता है चतुर्थ, केंद्र के हिसाब से देखा जाए तो, और चतुर्थ से पावरफुल होता है सप्तम, और सप्तम से भी पावरफुल होता है दसम केंद्र। लेकिन अगर भूमिका देखी जाए लग्न की, तो लग्न की भूमिका मूल त्रिकोण की भी है। इसलिए मूल त्रिकोण में लग्न मूल त्रिकोण नंबर एक पावरफुल, डबल पावरफुल पंचम, और पंचम से भी ज्यादा मूल त्रिकोण में पावरफुल है नवम। यदि ये दोनों स्थितियों को आप समझ रहे हैं तो आने वाला वीडियो का जो विषय है आपकी समझ में भली प्रकार आ सकता है। देवगुरु बृहस्पति को बहुत सारे घरों का कारकत्व प्राप्त है। पंचम घर मूल त्रिकोण का स्वामी कोई भी हो, लेकिन वहां पर कारकत्व देवगुरु बृहस्पति का ही रहेगा। जैसे जन्म कुंडली में मेष लग्न है, पंचम भाव में सिंह राशि आती है। अब पंचम भाव में सिंह राशि सूर्य स्वामी होते हैं। पंचमस्थ पंचम भाव के स्वामी सूर्य हो गए तथा दूसरे देवगुरु बृहस्पति कारक हो गए। अब दोनों कारक, दोनों ग्रहों की आपस में यदि मित्रता है तो आपकी जन्म कुंडली में सोने पे सुहागा हो जाएगा, क्योंकि पंचम भाव किन विषयों के बारे में बताता है? पुत्र भाव, और आकस्मिक धन लाभ का योग, उदर भाव, विद्या अर्जन और बहुत सारे विषय पंचम घर से संबंधित रखते हैं। तो यदि पंचमेश और पंचम का कारक दोनों देवगुरु बृहस्पति के अनुसार हैं, जैसे सूर्य बृहस्पति मित्र हैं, मंगल बृहस्पति मित्र हैं, ठीक है, ऐसे देवगुरु बृहस्पति के पंचम स्थान पे कोई मित्र ग्रह होंगे तो डबल फायदा हो जाएगा। कहने का मतलब यह है। चलिए, यदि जन्म कुंडली में पंचम भाव आपका दुरुस्त है, एक्टिव है, तो आपके पास पुत्र सुख मिलेगा, आपके पास धन वैभव सुख मिलेगा, आपकी जो गृहस्थी है वो धनाढ्यता को लेकर रहेगी, आपकी गृहस्थी राज सुख वैभव को लेकर रहेगी, आपकी गृहस्थी लगातार जीवन के हर उस महत्वपूर्ण क्षेत्र को अपनाएगी जिसका आपने स्वप्न देखा होगा, यानी एक ड्रीम पूरा करने का अवसर मिलता है यदि पंचम घर मजबूत है। अब हम देखते हैं जन्म कुंडली में पंचम भाव का स्वामी यदि लग्न के साथ कहीं युत होगा, लग्नेश के साथ युति करे, दृग युति करे, तो जातक के जीवन में क्या प्रतिफल होगा। पंचमेश यहाँ का कारक बृहस्पति, लग्नेश लग्न का कारक सूर्य, यदि दोनों कारक मित्र कारक होने पर कहीं पर कहीं पर भी दृग युति करेंगे तो आपकी जन्म कुंडली में राज सुख, तन सुख, प्रेम सुख, प्रियता का सुख, प्रेम विवाह और संतान का सुख इत्यादि परिपूर्ण होंगे। क्योंकि एक तो लग्न, दूसरा पंचम, पंचम और लग्न का आपस में बड़ा ताल्लुक होता है। जब पंचमेश लग्नेश के साथ युति करेगा, चौड़ा माथा, विद्वता, योग्यता को लिए हुए जातक जिस क्षेत्र में अपनी पहल करेगा पूरी सफलता उसको प्राप्त होगी। लग्नेश पंचमेश युति हो या पंचमेश लग्न में बैठा हो, तो ऐसे जातक, चूंकि पंचम स्थान पुत्र का स्थान भी है, प्रेमिका का स्थान भी है, प्रेमी और प्रेमिका का, तो पंचमेश अगर लग्न में के, के साथ युत होगा, या लग्नेश के साथ कहीं दृग युति बना रहा होगा तो जातक को पुत्र सुख, प्रेम का सुख, प्रेमिका का सुख परिपूर्ण मिलेगा। ऐसा जातक पढ़ा लिखा योग्य विद्वान, सुमधुर भाषी, वेद वेदांग को जानने वाला, अन्य भाषाओं को समझने वाला होता है। और समाज में यह व्यक्ति अपनी एक अच्छी खासी जो इज्जत है कमाता है। जन्म कुंडली में पंचमेश लग्न के साथ कोई भी दृग योग या युति योग बनाता होगा तो जातक को दिन प्रतिदिन लाभ होगा। पुनः पंचमेश यदि धन भाव के स्वामी के साथ युति करेगा, धन भाव का स्वामी जो कोई भी हो, यदि देवगुरु बृहस्पति का मित्र है तो धन का स्वामी कोई भी हो, पर यदि देवगुरु बृहस्पति का मित्र है तो धन की कमी नहीं आएगी, वाणी और योग्यता की कमी नहीं आएगी, क्योंकि दूसरे घर का भी कारकत्व बृहस्पति के पास है, पंचम भाव का कारकत्व भी बृहस्पति के पास है। तो द्वितीयेश और पंचमेश अगर कहीं भी युति बना रहे होंगे तो ऐसा जातक अपने कुटुंब का मुखिया होता है, समाज को अच्छी दिशा देने की क्षमता वाला होता है। ऐसे जातक के पास धन वैभव संपत्ति के साथ साथ सामाजिक लाभ, सामाजिक उन्नति, सामाजिक इज्जत बहुत मिलती है। और ऐसे जातक की जिंदगी में यदि धनेश और पंचमेश दृग योग, युति योग करते होंगे तो उनके बच्चे इस जातक की अपेक्षा अच्छे होंगे। अब जब पंचमेश धनेश के साथ या धन स्थान पर बैठा होगा तो निश्चित बात है कि जीवन में हर तरह से खुशहाली देने के साथ साथ यदि पंचमेश तीसरे घर में आ जाए। अच्छा, यहाँ एक बात और हम बता दें, जिन लोगों की जन्म कुंडली में पंचमेश लग्न में बैठा होगा तो उनके जीवन में पुत्र जन्म के बाद ही, संतान जन्म के बाद ही लगातार वैभव, अपवर्ग सुखों की समृद्धि की बाढ़ आएगी। यदि पंचमेश धनेश के साथ युति करेगा तो जन्म के बाद, पुत्र जन्म के बाद ऐसे जातक के पास धन संपत्ति, कुटुंब में सुख, ऐश्वर्य इत्यादि की प्राप्ति शुरू हो जाएगी। जब पंचमेश तीसरे घर के साथ कहीं युति करेगा, दृग योग बनाएगा, तो तीसरे घर में होने पर पंचमेश क्या फ़ायदा करेगा, क्या नुकसान करेगा? ऐसे में जातक का जो पुत्र है वो मित्र की तरह साथ देने वाला होगा। ऐसे में जातक का पुत्र या पुत्री मित्रवत व्यवहार करने वाला होगा। इस जातक के संतान ही इस जातक की मित्र होगी। एक बहुत अच्छा योग बनता है। पुनः ऐसे जातक की संतान होने के बाद यह जातक धर्मनिष्ठ हो जाता है। हाँ, एक चीज़ ज़रूर है, यदि पंचमेश तीसरे घर के साथ कहीं युति योग, दृग योग बनाएगा तो प्रेम में प्रारंभ चरण में, प्रारंभिक चरण में असफलता होती है, लेकिन बाद में यह प्रेम की सीढ़ियों पर चढ़ के मंजिल प्राप्त कर लेता है। अब पंचमेश यदि चतुर्थ स्थान पे जाएगा तो ऐसे में इसका जो संतान, इस बच्चे, इस जातक के बच्चे होंगे वो सह खर्च होंगे। वाहन पे, मकान पे, नए नए आयाम पे खर्चने वाले जातक होंगे, घुमक्कड़ होंगे। लेकिन ऐसे जातक की संतानें अपने दादी का सुख पूर्ण प्राप्त करती है, जिसका पंचमेश चतुर्थ के साथ कहीं युति योग बनाएगा तो। और ऐसे में इस जातक के बच्चे पब्लिक रिलेशनशिप अच्छा पैदा करेंगे। पंचमेश चतुर्थ भाव के साथ या चतुर्थ स्थान पे होगा तो पब्लिक रिलेशनशिप अच्छी रहेगी, राजनीति का शिखर अच्छा रहेगा। और ऐसे जातक के बच्चे पब्लिक पर, जनता पर खूब धन लुटाते हैं। अब चाहे राजनीति के लिए हो और चाहे अपने धर्म के लिए, विशेष तौर से धर्म के कारण ही ऐसे लोग अपने धन को पब्लिक पर खर्च करते हैं। अब जिसका पंचमेश पंचम में ही बैठ जाए, उसको बड़े भाई, उसको बड़े भाई के साथ उसके पुत्र, उसके भतीजे इत्यादि। जैसे मान लो आपकी जन्म कुंडली में पंचमेश पंचम में ही बैठा है, पहली बात तो ये आपको अंतर्मुखी बनाएगा, धनवान भी बनाएगा, यदि यहाँ के कारक ग्रह अच्छे होंगे तो। नहीं तो कभी-कभी क्या होता है कि पंचमेश यदि पंचम में बैठा हो पर उसके शत्रु ग्रह उस पर दृष्टि डाल रहे हो तो संतान होने के बाद धन का नुकसान होने लगता है।
पंचम स्थान पे। पंचमेश पंचम में होने पर जातक को प्रेम में बड़ी सफलता नहीं मैंने देखी है। मतलब यदि दो तीन ग्रहों की युति होगी, अच्छे मित्र ग्रह हुए, तो प्रेम तो बहुत होगा, लेकिन बचपन में ऐसा व्यक्ति अपनी योग्यता को पूरी तरह निखार नहीं पाता। कहीं ना कहीं थोड़ा अभाव ग्रसित जीवन होता है, विद्या पूर्णतः सफल नहीं होता, हो पाती है, लिहाजा ऐसे लोग संतान के जन्म के बाद सफल होते हैं। पंचमेश यदि पंचम में है तो हाँ, वो बात अलग की है, यदि शुक्र है पंचम में और मित्र ग्रह उसके साथ युत हैं तो ऐसे व्यक्ति का प्रेम विवाह, पहले प्रेम होता है फिर विवाह विवाह होता है। पंचम घर प्रेम का स्थान है। प्रेम बुरी बात नहीं है, प्रेम में वासना ना हो। यदि वासना होती है तो प्रेम दुर्गंधित हो जाता है, प्रेम स्वार्थी हो जाता है। प्रेम का एक स्वभाव है कि प्रेम कभी भी लेता नहीं है, सिर्फ देता है। जहां प्रेम होगा वहां देने की, समर्पण की भावना आएगी। जहां लेने की भावना आती है वहां समर्पण नहीं होता और वहां पर स्वार्थ होता है, लिहाजा वासना अपना घर बना लेती है। पंचमेश यदि सात्विक ग्रह है तो ऐसा व्यक्ति प्रेम तो करेगा लेकिन वासना नहीं करेगा। ऐसा व्यक्ति प्रेम करेगा उदारता के साथ और त्याग की भावना वाला होगा। यदि शत्रु ग्रह होंगे तो ऐसा व्यक्ति खाली कामी होगा, भोगी होगा, प्रेम नहीं करेगा। प्रेम की परिभाषा उसके लिए भिन्न होगी, विशेष तौर से भोग प्रवृत्ति होती है। चूंकि ज्योतिष के स्टार हैं, हमें बताना ही पड़ेगा भाई। हमारे पास कई लोगों के ऐसे मैसेज आए हैं, कई लोगों ने ऐसे मैसेज किए हैं कि आप ज्यादातर प्रेम और वासना के ऊपर बोलते हैं। अरे गधे हो क्या तुम? प्रेम और वासना तुमको अच्छी लगती है, तुम वही सर्च करते हो, तभी यूट्यूब आपको रिकमेंड करता है। मैंने तो आपको भाषा बतानी है। प्रेम कौन नहीं करता है? आकाश में प्रेम नहीं है या वायु में प्रेम नहीं है, सूर्य में प्रेम नहीं है। प्रेम में परिभाषा का परिवर्तन करके देखो जरा, प्रेम का पर्याय है त्याग, समर्पण। और यहां पर कई लोगों ने हमारे पास पत्राचार भी करके भेजा कि आप ज्यादातर वासना वाले वीडियो बनाते हो। मूर्ख हो क्या? मैंने कौन से ऐसे वासना वाले वीडियो बना के आपको दे दिए? आप खुलेआम गंदी गंदी फिल्में देखो, सिनेमा घर में ना जाकर के अपने मोबाइल पे गंदी गंदी फिल्में देखो, वो आपको अच्छा लगता है। अगर हम आपको सजग करते हैं, सावधान करते हैं, प्रेम की परिभाषा बताते हैं, तो हम गंदे हो गए।
तो भैया सावधान होकर के पहले पूरी तरह सुना करो। और जो लोग हमें मैसेज करके बोलते हैं, मैं उन, उनको पहली बात तो सोचता हूं कि उत्तर ही ना दूं, दूसरी बात उनको प्रायः रिमूव करवा देता हूं कि चैनल पर दिखाई न पड़े। और फिर भी आते हैं तो आते रहे, हम उनके प्रश्नों का कोई उत्तर नहीं देंगे। प्रेम की परिभाषा उनके लिए गंदली है, धुंधली है। मेरा मेन मोटिव है कि जन्म कुंडली के ग्रहों का उनका स्वभाव, उनका प्रभाव बताना, उनकी प्रकृति बताना, ना कि किसी को छेड़ना या किसी को छिड़वाना। चलिए, बुरा लगा तो क्षमा चाहूंगा, लेकिन फिलहाल आप जो ढूंढते हो वो आपको मिल जाता है। अच्छी चीज ढूंढोगे तो अच्छी चीज मिलेगी। पंचमेश यदि पंचम में है तो मनुष्य प्रेमी होगा, त्यागी होगा, भोगी नहीं होगा, अगर अच्छे ग्रह हैं तो। अगर पंचमेश के साथ कोई दूषित ग्रह बैठे हैं, नकारात्मक ग्रह बैठे हैं, शत्रु ग्रह बैठे हैं, तो ऐसा व्यक्ति प्रेमी नहीं होगा, भोगी होगा, वासना वाला होगा, उसका प्रेम गंदा होगा। हमने देखा है ऐसे लोगों को। अब अगर पंचमेश छठे स्थान पे चला जाए या छठे स्थान के साथ पंचमेश की युति हो जाए तो जातक के स्वभाव में तो बढ़ियापन, अच्छापन होगा, लेकिन उसके संतान में अच्छापन नहीं होगा। उसकी संतान उसके साथ घटिया व्यवहार करेगी, संतान शत्रुता का कार्य करेगी, क्योंकि छठा घर शत्रु है। वो अपने संतान के लिए कर्ज लेकर के कैसे भी पढ़ाएगी, अपने संतान को ऐसा व्यक्ति पढ़ाएगा लिखाएगा कर्ज लेकर के भी, लेकिन वही संतान उसकी शत्रु का कार्य करने लगती है। जब पंचमेश छठे के साथ षष्ठेश के साथ बैठेगा तो भी यही होगा, और पंचमेश षष्ठेश कहीं भी बैठे होंगे तो जातक के जीवन काल में वह त्याग करना जानेगा, लेकिन उसको बदले में त्याग की परिभाषा सिर्फ स्वार्थ मिलेगी। उसको एंड में यानी आखिरी में अच्छाई की जगह बुराई मिलेगी। पंचमेश छठे घर में बैठेगा तो छठा घर छोटे मामा का है, छठा घर कहीं ना कहीं चाची का भी है, छठा घर। और कई रिश्ते ढूंढेंगे तो और भी रिश्ते निकल आएंगे। तो ऐसे में इन लोगों का जीवन में चाहे चाचा, चाची, मामा, मामी किसी के साथ भी गला काट के रख देंगे, लेकिन इस व्यक्ति को मामा मामी, चाचा चाची सब घात लगा करके एंड में बुराई देंगे। ये मेरा देखा हुआ है ज्योतिष का सच, इसलिए आपके साथ बता रहा हूं। और पंचमेश छठे घर में अगर बैठेगा तो भी जातक में व्यर्थ की वासना ज्यादा होगी, कलंक ज्यादा मिलेगा। पंचम घर प्रेम, पुनः छठा घर जब प्रेम का दूसरा घर देखा जाए तो प्रेम का दूसरा घर छठा घर होता है, दूसरा घर कुटुंब का होता है। ऐसे में जातक प्रेम करेगा लेकिन अपने किसी कुटुंब के रिश्तेदार के संबंधियों से करेगा और बाद में मुंह की खाएगा, यानी उसको प्रेम में ही वासना मिल जाएगी, वासना का स्वाद लेकर के वो प्रेम से विरक्त हो जाएगा, प्रेम की परिभाषा नहीं जान पाएगा। और कभी-कभी तो उसको अपने पुत्र वधू के साथ लोग जोड़ देते हैं, और जोड़ देते नहीं, मैंने देखा है। मैंने उस समय चौदह साल की उम्र थी, पंद्रह साल की उम्र थी, मैंने देखा है अपने पुत्र वधू के साथ ही उसके नाजायज संबंध। और बाद में जब खुलासा हुआ, उस स्त्री ने क्या किया था, अपने ही पति को ससुर के साथ मिलकर मारने का प्रयास किया और बाद में जब खुलासा हुआ तो समाज में नंगा करके उनको गधे पर बिठाकर मुंह काला करके दोनों को बिठाया गया, दिखाया गया। वो समय था ऐसा। ऐसा मैंने देखा है कि यदि पंचमेश छठे घर में बैठा होगा तो पुत्र वधू, पुत्र मतलब जरूरी नहीं कि पुत्र वधू ही हो, पुत्र की तरह माने जाने वाले शिष्य आदि संबंधियों के परिवार के साथ नाजायज संबंध बनने का भय रहता है। इसलिए यदि आपका पंचमेश छठे के साथ कोई संबंध बना रहा है तो सावधान होकर के उसका उपाय करो। अब मैं इस वीडियो को दो भाग में बनाऊंगा क्योंकि ये वीडियो बड़ा हो जाएगा अगर मैं पूरे बारहों घर पे बनाऊंगा तो। इसलिए पंचमेश का छठे और सप्तम के बाद मैं विराम देकर दूसरे वीडियो में चर्चा करूंगा। पंचमेश छठे भाव के साथ बैठा होगा तो आपकी जन्म कुंडली में कैसा आपको उसका प्रतिफल मिला मुझे जरूर बताइएगा। मैंने जो देखा है उसका बिल्कुल 99% इसी तरह का प्रमाण देखा है। चलिए, पंचमेश अगर सप्तम भाव में है तो ये व्यक्ति, यहां पर एक चीज और बताता हूं, पंचमेश सप्तम में हो, सप्तमेश पंचम में हो, निश्चित बात मानिए कि इसका प्रेम विवाह सफल होता है। पंचमेश छठे भाव में बैठा हो, छठे पंचम भाव में बैठा हो, तब भी विवाह प्रेम होता है। बाद में इनकी आपस में लड़ाई रहती है। पंचमेश और सप्तमेश की युति कहीं पर भी होगी तो ऐसा जातक अच्छा व्यवसाय, अच्छी संपत्ति और अच्छे सुख साधन वाला जातक होगा। पंचमेश सप्तमेश के साथ कहीं भी युति बनाएगा, पंचमेश सप्तमेश के साथ कहीं भी युति बनाएगा तो जिंदगी की गाड़ी प्रेम की पटरी पर दौड़ती हुई तमाम सारे सुख देती हुई केंद्र में बैठा हुआ पंचमेश सप्तम में और सप्तमेश के साथ कहीं युत हो गया तो समझ लेना सोने पे सुहागा हो गया। जैसे सोने की अंगूठी में सुंदर लाल हीरा, बस ये सोच लो। जब सप्तम के साथ होगा तो जातक पंचमे सप्तम के साथ होगा तो जातक पति पत्नी बहुत मधुर जीवन जिएंगे, देश विदेश में घुमक्कड़ होंगे, बहुत सारी यात्राएं होंगी, जीवन के अंतिम क्षण तक ये जीवन खुशहाली से जीते हैं। पार्टनरशिप अच्छी होती है ऐसे लोगों की, और पुनः ऐसे लोग पंचमेश यदि सप्तम भाव में है तो सुंदर भी होते हैं, उनके संतानें भी अच्छी होती हैं। इनके संतानों का जो स्वभाव होता है वो विशेष तौर से माँ के लिए मित्रवत होता है। जब पंचमेश सप्तमेश के साथ युत होंगे तो अपनी माँ के साथ इन व्यक्तियों के संतानों का मित्रवत भाव बना रहता है। मैं पुनः ये बात कहना चाहूंगा कि पंचम स्थान को हम बड़े हल्के से न लें, पंचम स्थान को विशेष तौर से समझेंगे। लग्न, पंचम, नवम, ये तीनों लक्ष्मी भाव हैं। इन तीनों का जो वर्णन है, तीनों की व्याख्या है, बड़ी विषम है, विशद है। मैं 35 साल से ज्योतिष में लगा हुआ हूं और फिर भी लगता है मैंने आज से पढ़ना शुरू किया है। यहां तो कुछ लोग जो कि कल के बच्चे हैं, 20 साल के, 15 साल के, 25 साल के, वो तो ऐसा आदेश देते, उपदेश देते हैं कि लगता है दो चार किताबें पढ़कर उन्होंने सारी विद्या पढ़ ली ज्योतिष की। ऐसे ऐसे कमेंट्स भी करते हैं तो मुझे हंसी भी आती है। ज्योतिष में ब्रह्मा जी भी हार जाते हैं, ब्रह्मा जी की भी औकात नहीं है कोई। ज्योतिष कालचक्र है, कालचक्र को जानने की क्षमता महादेव में, भगवान श्री हरि विष्णु में स्वयं संभव है, अब मनुष्यों में नहीं है। इसलिए हम खाली अगर उनके सहारे हैं, सदगुरु के सहारे हैं, तो आपको उसका कुछ हल बताएंगे, कुछ हाल बताएंगे, कुछ मार्ग देंगे, कुछ मार्ग प्रशस्त करने वाले उपाय देंगे। तो पंचमेश और सप्तमेश, पंचमेश षष्ठेश, पंचमेश लग्नेश इत्यादि की चर्चा जारी रहेगी। ये पार्ट वन वीडियो आपको मैं दे रहा हूं। जिन लोगों का पंचमेश एक्टिव नहीं, सक्रिय नहीं है, उन लोगों को चाहिए इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाया है, पंचमेश एक्टिव करें और अपने जीवन को खुशहाल बनाएंगे, संतान इत्यादि से अपने जीवन को खुशहाल बनाएंगे। मेरा मूल उद्देश्य है ईश्वर की तरफ किसी भी तरह पहुंचे, क्योंकि मानव तन बार बार नहीं मिलता। ज्योतिष के जरिए भी ईश्वर के मार्ग तक जाया जा सकता है। विद्या वही है जो मुक्ति मुक्ति प्रदान कर दे। ज्योतिष विद्या भी परमात्मा से जोड़ देता है। भगवान श्री राघव का जब अवतरण होता है अयोध्या में तो भगवान शंकर ज्योतिषी बन करके जाते हैं और उस ज्योतिष विद्या के माध्यम से भगवान राम के साथ साक्षात्कार होता है। इसलिए सा विद्या या विमुक्त विद्या वही जो मुक्ति प्रदान करे। इसलिए इस मुक्तिमयी विद्या को खिलवाड़ हम नहीं समझते। बाकी आप लोग इसको क्या समझते हैं हमें ज़रूर बताएँ। वीडियो को यहाँ देते हैं विराम, अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। तब तक नमस्कार, जय श्री कृष्ण, प्रणाम।